हेलो बच्चों, चलिए शुरू करते हैं CLASS 7 का साइंस सब्जेक्ट का first chapter nutrition in plants. बच्चों, क्या आपको पता है कि हमिंग बर्ड एक दिन में अपने वेट से दुगना खाना खा लेती है और एक हाथी यानी एलिफेंट एक दिन में 130 किलो तक खाना खा जाता है? बच्चों, ये तो हम सब जानते हैं कि सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स यानी प्राणी खाना खाते हैं, पर हम सब खाना क्यों खाते हैं? हमारे शरीर के अंदर दिन भर कुछ क्रियाएं यानी प्रोसेस होते रहते हैं, जैसे हमारी सांसों का चलना, हमारे दिल का धड़कना आदि। इसके अलावा हम कई तरह के काम भी करते हैं, जैसे चलना, बोलना, देखना, सुनना आदि। इन सभी कार्यों के लिए हमें एनर्जी की जरूरत पड़ती है और ये एनर्जी आती है फूड यानी खाने से। हम जो खाना खाते हैं उससे हमें एनर्जी मिलती है। क्लास सिक्स में हमने पढ़ा न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्व, जैसे carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. Carbohydrates हमें एनर्जी देते हैं जिससे हम रोज के काम करते हैं। इसी तरह प्रोटीन्स हमारी बॉडी की ग्रोथ में काम आते हैं। फैट हमारी बॉडी में फूड को स्टोर रखते हैं। विटामिन्स हमें रोगों से लड़ने की ताकत देते हैं और मिनरल्स भी बॉडी को हेल्दी यानी स्वस्थ रखते हैं। जैसे कैल्शियम बोन्स को स्ट्रॉन्ग रखता है, पोटेशियम नर्व्स यानी नसों के सही काम करने के लिए जरूरी होता है आदि। अब हमने ये तो देख लिया कि न्यूट्रिएंट्स पोषक तत्व हमारे शरीर को एनर्जी यानी ताकत देते हैं और उसे फिट यानी स्वस्थ रखते हैं। पर ये न्यूट्रिएंट्स आते कहाँ से हैं? ये आते हैं हमारे न्यूट्रिशन यानी पोषण से। किसी भी प्राणी के भोजन करने और उस भोजन में न्यूट्रिएंट्स बनाने के प्रोसेस को पोषण या न्यूट्रिशन बोलते हैं। यानी हमारा खाना खाना और उस खाने से न्यूट्रिएंट्स यानी कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन, फैट, विटामिन्स और मिनरल्स के बनने के पूरे प्रोसेस को कहते हैं न्यूट्रिशन। पृथ्वी पर सभी प्राणियों के पोषण का सोर्स यानी स्रोत या तो प्लांट्स यानी पेड़ पौधे हैं, जैसे हमें फल पेड़ों से मिलते हैं, इसी तरह सब्जियां भी पेड़ों से ही मिलती हैं। इसके अलावा कुछ भोजन हमें जानवरों से भी मिलता है, जैसे दूध यानी मिल्क, बटर, मक्खन, पनीर, एग्स आदि। पर आपने कभी सोचा है कि ये जानवर जिनसे हम अपना भोजन प्राप्त करते हैं वो अपना भोजन कहाँ से लाते हैं? जी हाँ बच्चों, बिल्कुल सही, ये सब अपना भोजन प्लांट्स से ही लेते हैं। तो इसका मतलब इस पृथ्वी पर सभी प्राणी भोजन के लिए पेड़ पौधों पर ही निर्भर होते हैं। अब आपको पता लगा कि पेड़ केवल ऑक्सीजन ही नहीं बल्कि भोजन भी देते हैं। इनके बगैर पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं है। पर बच्चों, कभी आपने सोचा है कि ये पेड़ पौधे अपना भोजन कहाँ से लाते हैं? चलिए देखते हैं।
बच्चों, इस पृथ्वी पर दो प्रकार के प्राणी मींस ऑर्गेनिजम्स रहते हैं। एक वो जो अपना भोजन खुद बनाते हैं और दूसरे वो जो भोजन के लिए दूसरों पर निर्भर रहते हैं। जो अपना भोजन खुद बनाते हैं उन्हें बोलते हैं Autotrophs. Autotrophs दो शब्दों से बना है, ऑटो यानी ऑटोमेटिक मतलब अपने आप और ट्रॉफ्स मतलब न्यूट्रिशन यानी पोषण। तो जिन ऑर्गेनिजम्स में न्यूट्रिशन अपने आप बनता है उन्हें बोलते हैं Autotrophs. इसी तरह जिन प्राणियों में भोजन अपने आप नहीं बनता उन्हें बोलते हैं Heretotrophs. तो बच्चों, कौन है जो अपना भोजन अपने आप बनाते हैं? प्लांट्स। बिल्कुल सही। ह्यूमंस और बाकी सब प्राणी अपने भोजन के लिए किसी और पर निर्भर रहते हैं। तो चलिए अब देखते हैं कि प्लांट्स में न्यूट्रिशन कैसे होता है, यानी भोजन कैसे बनता है और उस भोजन से न्यूट्रिएंट्स यानी पोषक तत्व कैसे बनते हैं। सबसे पहले देखते हैं प्लांट्स में कार्बोहाइड्रेट्स कैसे बनता है। कार्बोहाइड्रेट्स ऑर्गेनिजम्स में एनर्जी का सबसे बड़ा सोर्स है। क्या आपको पता है कि प्लांट्स की पत्तियां यानी लीव्स हरी क्यों होती हैं? बच्चों, दरअसल पत्तियों में एक ग्रीन पिगमेंट होता है। ग्रीन पिगमेंट यानी हरे रंग का द्रव्य, जिसे क्लोरोफिल बोलते हैं। बच्चों, आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि क्लोरोफिल की वजह से ही इस पृथ्वी पर जीवन संभव हो पाया है। जी हाँ बच्चों, यदि क्लोरोफिल नहीं होता तो शायद यहाँ जीवन संभव नहीं हो पाता। चलिए देखते हैं ऐसा क्यों। पत्तियों में मौजूद ये क्लोरोफिल सूरज की रोशनी यानी सनलाइट से एनर्जी लेकर पत्तियों में इकट्ठा करता है और ये एनर्जी हवा में मौजूद कार्बन डाइऑक्साइड और पत्तियों में मौजूद पानी से पेड़ों का भोजन बनाती है। बच्चों, केवल प्लांट्स ही ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर को मिलाकर अपना भोजन बनाते हैं और ये संभव होता है केवल क्लोरोफिल की वजह से। यानी पत्तियां हवा से कार्बन डाइऑक्साइड लेती हैं और जड़ों से वाटर, और दिन में जब सूरज की रोशनी होती है तो पत्तियों में मौजूद क्लोरोफिल कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से कार्बोहाइड्रेट बना देता है, जो कि प्लांट का भोजन है। कार्बोहाइड्रेट बनाने के प्रोसेस में ही ऑक्सीजन भी निकलती है, इसीलिए प्लांट्स दिन में ऑक्सीजन छोड़ते हैं, क्योंकि ये प्रोसेस बिना लाइट के नहीं हो सकता। यही कारण है कि प्लांट्स रात में ऑक्सीजन नहीं छोड़ते। बच्चों, यहाँ पर हम इसको एक केमिकल इक्वेशन से दर्शा रहे हैं। केमिकल इक्वेशन को हम बड़ी क्लासेस में पढ़ेंगे। कार्बन डाइऑक्साइड का केमिकल फॉर्मूला होता है CO2 और उसके आगे जो 6 है इसका मतलब है कार्बन डाइऑक्साइड के 6 मॉलिक्यूल्स।
इसी तरह वाटर का केमिकल फॉर्मूला होता है H2O और उसके आगे जो सिक्स है इसका मतलब है वाटर के सिक्स मॉलिक्यूल्स। सिमिलरली कार्बोहाइड्रेट का केमिकल फॉर्मूला होता है C six H twelve O six और उसके आगे कोई नंबर नहीं है तो इसका मतलब है एक मॉलिक्यूल। और ऑक्सीजन का फॉर्मूला होता है O2 और इसके कितने मॉलिक्यूल्स हैं? जी हाँ, सिक्स मॉलिक्यूल्स। तो ये इक्वेशन क्या बता रही है? जब कार्बन डाइऑक्साइड के सिक्स मॉलिक्यूल्स और वाटर के सिक्स मॉलिक्यूल्स को क्लोरोफिल और लाइट के प्रेजेंस में, प्रेजेंस यानी मौजूदगी में मिलाते हैं तो एक कार्बोहाइड्रेट का मॉलिक्यूल बनता है और सिक्स ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल निकलते हैं। बच्चों, प्लांट्स में इस प्रोसेस को बोलते हैं Photosynthesis, यानी क्लोरोफिल और लाइट की प्रेजेंस में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से कार्बोहाइड्रेट यानी फूड और ऑक्सीजन का बनना कहलाता है Photosynthesis. Photosynthesis बना है दो वर्ड से, फोटो यानी लाइट और सिंथेसिस माने बनना या निर्माण करना। बच्चों, कार्बोहाइड्रेट ही प्लांट का भोजन होता है और ये प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स में जैसे पत्तियों में, तने में, फलों में स्टार्च की फॉर्म में स्टोर रहता है। बच्चों, Photosynthesis प्रोसेस प्लांट के किस पार्ट में होता है? जी बिल्कुल सही, लीव्स यानी पत्तियों में, क्योंकि क्लोरोफिल लीव्स में ही सबसे ज्यादा होता है। तो हम ये कह सकते हैं कि लीव्स प्लांट्स की फूड फैक्ट्री है। फूड फैक्ट्री मतलब जहां भोजन का निर्माण होता है। तो चलिए बच्चों, यहाँ इस लेसन का फर्स्ट पार्ट खत्म करते हैं और करते हैं कुछ क्वेश्चंस। फर्स्ट, कार्बोहाइड्रेट प्लांट का भोजन होता है, ट्रू या फॉल्स? सेकेंड, फूड प्लांट्स के डिफरेंट पार्ट्स में जैसे पत्तियों में, तने में, फलों में स्टार्च की फॉर्म में स्टोर रहता है, ट्रू या फॉल्स? थर्ड, Photosynthesis प्रोसेस में फूड बनाने के लिए प्लांट ऑक्सीजन लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड निकालता है, ट्रू या फॉल्स? नेक्स्ट, प्लांट्स में हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है, ट्रू या फॉल्स? चलिए बच्चों, यहाँ खत्म करते हैं इस चैप्टर का PART 1 और मिलते हैं इस चैप्टर के दूसरे पार्ट में। Thank you.